Welcome to Insights Study Forum, आपके अपने platform पर आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि UPTT का अंगरेजी का syllabus क्या है और कौन-कौन topics को अंगरेजी में सामिल किया गया है उनको आप ध्यान में रखें और फिर ध्यान में रख करके आप किसी भी पुष्टक से या coaching में आप उन topics को जरूर त्यार करें देखिए, books में बहुत सी बाते लिखी होती हैं लेकिन वो सारी बाते परिक्षा में नहीं आती है परिक्षा में कुछ ही points आते हैं, कुछ chapters आते हैं तो वो chapter वो slavers आपको officially देखना बहुत जरूरी हो जाता है ताकि आप लोग सही दिखा में तैयरी करते रहें, ठीक है? books में से उन चीजों को ढूणने का प्यास करें जो आपके official slavers में दी गई है उससे क्या होगा? आप सही दिखा में तैयरी करेंगे तो बिना देरी करते हुए चलते हैं syllabus के ओर और देखते हैं syllabus क्या दिया गया है? भासा second इसमें हम बात करेंगे कक्षा एक से पांच के लिए और इसमें जैसा हम जानते हैं कि भासा जो second है इसमें हम English या फिर उर्दू या फिर Sanskrit इसमें से हम कोई भी एक भासा को ले सकते हैं तो इसमें हम बात करेंगे English के लिए क्योंकि most of the candidates जो होते हैं वो English को ही opt करते हैं और बहुत कम ऐसे होते हैं जो Sanskrit या फिर उर्दू को लेते होंगे ठीक है तो फिलाल हम इसमें English की बात करेंगे इसमें जो विसे वस्तु दी गई है वो ये है आपको इसमें unseen passage questions आएंगे उसके बाद में sentence जैसे subject and predicate kinds of sentences यानि कितने प्रकार के sentences होते हैं यहां से questions आएंगे parts of speech होती है वहां से questions आएंगे और काफी easy भी होती है kinds of noun, noun कितने प्रकार के होते हैं और pronoun क्या होता है adverb क्या होता है, adjective क्या होता है, verb क्या होती है मतलब एक प्रकार से English का जो grammar section होता है वो ये बड़ा पूरा part है तो यहां से English grammar से questions आएंगे और बहुत ही easy होगा आपको inside study forum पर पूरा grammar पढ़ाया जाएगा बिल्कुल भी डरने की कोई बात नहीं है आप अच्छी तरीके से इसको score करेंगे उसके बाद में फिर हम बात करेंगे इसमें preposition के बारे में और conjunction के बारे में फिर आपका है का tense tense जो होता है वो बहुत ही important होता है अगर आपने सही तरीके से tense को समझ लिया जो tense वाला पार्ट है इंग्लिस grammar में तो almost आपने पूरी grammar को ही समझ लिया क्योंकि tense जो होता है वो बहुत जरूरी होता है समझना कितने types के tense होते हैं वो सब कुछ आपको पढ़ना पढ़ेगा और आपको पूरा पढ़ाय भी जाएगा grammar के अगर हम बात करें कुछ lectures पहले से पढ़े हुए है चैनल पर जिसमें पूरा tense फिनिस किया गया है तो अगर आप चाहते हैं तो आप जाएंगी प्लेलिस्ट में वहाँ पे इंग्लिस grammar का आप सर्च करेंगे और उसको पूरा प्रिजेंट से लेकर के future तक यानि सभी tenses को complete किया गया है बहुत ही अच्छी तरीके से तो अगर आप चाहते हैं तो उसको आप पढ़ सकते हैं study कर सकते हैं लेकिन seated या यूपिटेट के लिए ये पूरा grammar फिर से बनाय जाएगा तो इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है उसके बाद फिर बात करेंगे articles की punctuation कौन-कौन से होते हैं और punctuation क्या होता है word formation क्या होता है active और passive voice क्या होता है singular और plural क्या होते है gender क्या होता है तो यहां से questions आएंगे अब देखिए एक basic सा difference है up-tet में और c-tet में difference यह है कि c-tet में जो syllabus दिया गया है प्रतेक विसे का उसमें से 15 अंकों के जो questions आएंगे वो pedagogy से आएंगे यानि c-tet में प्रतेक विसे में pedagogy दी गई है लेकिन up-tet में ऐसा नहीं है up-tet में प्रतेक विसे में pedagogy से एक या दू questions आ सकते हैं लेकिन maximum questions कहां से आएंगे आपके content से आएंगे जो content आपका दिया गया है ठीक है तो आप ध्यान रखेंगे तो हमने discuss किया है इस वीडियो में जो English का जो syllabus से पूरा का पूरा तो आप सही तरीके से इसको दिमाग में रखिए और कोसिस करें कि जो पिछले वर्सों के questions पूछे गए हैं उनको आप solve करें उनको आप analyze करें देखें कि किस type से questions पूछे गए हैं उसी से आप अपनी strategy frame करें बाकी हमारे channel पर आपको पूरी strategy की बात की जाएगी किस तरीके से तैयारी की जाए अच्छी तरीके से देखें किसी वे exam की तैयारी करने का सबसे जो basic factor होता है वो यह होता है कि सबसे पहले आप उसका पाठ्ट करम उसका syllabus जाने कि syllabus क्या है और उसके बाद में आप पिछले वर्सों के question papers को solve करें बस यह दो अगर आप कर लेंगे तो उसके बाद में आप उसी को आधार बना करके अपनी strategy develop करें यही सबसे best technique होती है और इसमें हम आपकी पूरी help करेंगे तो आगे हम बात करेंगे कुछ other subjects का पाठ्ट करम के वारे में तो इस वीडियो में इतना ही था thank you very much, thank you, thanks a lot